नमस्कार डेली डारी न्यूज में आप सभी कास स्वागत है दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि भार्ग की वल्लेवाजी बिल्कुल बेकार रही है जिस प्रकार की शुरुआत मिली थी उस प्रकार से टीम इंडिया को कम से कम साड़ी 300 का स्कूर बनाना चाहिए था तो इस वीडियो के कॉमेंट डॉक्स में हमें अपनी डाय देने ना भूले हम आपको बता रहे हैं कि भार्ग की पूरी पारी मेंच 255 रन पर ओल आउट हो गई जियां भार्ग की सांदार सुरुआत के बाद भारती टीम को करीवन 300 के पार तो जाना ही चाहिए था लेकिन भार्ग 200 रन का आकरा ही पार कर पाया जो की काफी सर्मना खो सकता है और भारत की हार आज इस मैच में निश्चित नजर आ रही है क्योंकि इस विगेट पर रन बनाना आसान था भारत की तरब से सरबादिक रन 74 सिखर धवन ने बनाए क केल राहुल ने सेहतारिशन की पारी के लिए इन दोनों के आउट होने के बाद भारत का विगेटों का पत्र शुरू हुआ और रिसब पंद में थोड़ी वल्लेवाजी की लेकिन बाद में कोई भी वल्लेवाजी की नहीं पाया और भारत की पूरी पारी 255 नन पर all-out हो ग झाल